दोस्तों नमस्कार। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel all VGFX पर। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ टेक्निकल चीज़ के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे विंडोज़ एक्टिवेशन का वाटर मार्क आता है। कई बार हम Windows 10 चलाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे activate window, go to setting activate window के का वाटर मार्क आ जाता है। तो कई बार क्या होता है, इसकी वजह से आपका सिस्टम भी हैंग होने लग जाता है और विंडोज़ पे की सेटिंग में प्रॉब्लम भी होने लग जाती है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा जिससे कि वो वाटर मार्क हट जाए, तो उसका उपाय क्या है दोस्तों, आइए जानते हैं इस बारे में। हमें करना क्या है, हम सिंपली यहाँ पे जाएंगे विंडोज़ पे, ये वाले सर्च विंडो पे, इस वाली साइड पे। यहाँ पे आपने क्या करना है, सिंपली यहाँ पे जाना है और यहाँ पे लिखना है आपने R E G E D I T, regedit. ये देख सकते हैं आप, ठीक है। अब यहाँ पे करना क्या है आपने, जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपने जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपका क्या होगा, ये आपका ऑप्शन आता है सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर के बाद में आपने जाना है विंडोज, सॉफ्टवेयर पे क्लिक करना है, ये देखिए। और सॉफ्टवेयर में जाने के बाद जब आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर में आ जाएंगे तो आपको जाना है विंडोज पे, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट पे। ये देखिए, ये माइक्रोसॉफ्ट आ गया है, इस पे ये आपका माइक्रोसॉफ्ट आ जाएगा। और माइक्रोसॉफ्ट के बाद जाना है आपको विंडोज़ एनटी पे। यहाँ से हम चले जाते हैं विंडोज़ एनटी पे। ये देखिए, ये आपको साइन इस टाइप से मिलेगा दोस्तों, विंडोज़ एनटी का। तो यहाँ पे क्या करना है आपने, सिंपली इस पे क्लिक करना है विंडोज़ एनटी पे। और विंडोज़ एनटी के बाद इसमें जो ये होता है आपका करंट वर्जन आ जाता है। करंट वर्जन के बाद में आपने क्या करना है, इस पे क्लिक करना है, इस वाले पोर्शन पे, करंट वर्जन पे, ठीक है। जब आप करंट वर्जन पे क्लिक कर देते हो विंडोज के जाने के बाद में विंडोज़ एनटी के, तो आपका ये मेनू बार खुल के आ जाएगा आपका ये। उसके बाद क्या करना है आपने, सॉफ्टवेयर प्रोडक्शन पे जाना है। ये देखिए, ये हमने ओपन किया हुआ है, आप इसको बंद कर दीजिए और फिर दोबारा हम इस पे चले जाते हैं। इसके अंदर क्या होगा, ये है आपका एक्टिवेशन, ये पोर्शन। इस पे जाने के बाद में आपने राइट साइड पे जाना है और यहाँ पे आपको मिलेगी मैनुअल। पांच ऑप्शन आपको इसके अंदर मिलेंगे, activation interval, manual, no generation ticket, notification, है ना। इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं, नोटिफिकेशन डिसेबल, है ना, तो दोस्तों आपको मैनुअल पे जाना है खाली। मैनुअल पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू डाटा जो है आपको नॉर्मली ज़ीरो होगी और उसको वन कर देना है। वन करने के बाद में इसको क्या करेंगे, हम ओके कर देंगे। और जब ओके करने के बाद हम इसके को बंद कर देते हैं, सिंपली इसको हमने बंद कर दिया क्रॉस, तो आपको क्या होगा, ये जो आपका राइट साइड में साइन जो होता है ये आपका हट जाएगा। लेकिन हटेगा तब ये आपका जब आप दोबारा रीसेट अपने सिस्टम को करेंगे। अदरवाइज वैसे आप चाहेंगे कि ये हट जाए, आपने क्लिक किया वहाँ पे वैल्यू चेंज की, उससे ये हट जाए तो ये नहीं हटेगा। जब आप दोबारा रीस्टार्ट स्टार्ट अपने सिस्टम को करेंगे तो इसकी वैल्यू ऑटोमेटिक ही आपको राइट साइड से स्क्रीन से हट जाएगा। तो दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा और नई चीज़ों के बारे में, ताकि आप Windows से अच्छी तरह वाकिफ़ हो जाएं, Windows 10 में क्या-क्या चीज़ें नए फंक्शन नए आए हैं और डोंगल चलाते वक्त आपको कोई दिक्कत ना हो Windows 10 पे। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel. दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे youtube चैनल को।